Hello friends, कैसे हैं आप सब मैं हूँ Vishu तो आज के इस वीडियो में लोग जानने वाले हैं कि Google Spreadsheet में Spark Line Formula कैसे यूज़ करते हैं उससे पहले जान लेते हैं कि Spark Line Formula होता क्या है देंकि इसका इस्तवाल किया जाता है दिएका data को यूज़ करके छोटा सा chaat बना देना मलना भी एक mini chart आपको show कर देगा जैसे data कब उपर जा रहा है कब नीचे जा रहा है अब जब use करें तो आपको और clear हो जाएगा अब यहाँ पर एक example समझ लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि data 1, 2, 3, 4 दिया हुआ है, अब माल लीजिए कि इस data के base पर हमें एक छोटा सा chart यहां बनाना है, तो जिस cell बनाना वहाँ पर select कर लीजिए उसको पहले, उसके बाद equal to type करिए, उसके बाद हमें type करना है S, P, A, R, K, तो नीचे देखिए spark line का option आ आ गया, आप बागी के लिए भी बहुत simple है, इसको select करिए और यहां plus sign दिया हुआ है, इसको पकड़ के नीचे तक drag कर दीजिए, तो बागी data के लिए भी आपके बास एक mini chart बन करके आ गया, ठीक है?